हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
दो साल पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की नोटबंदी को लेकर आज शुक्रवार को कलेक्ट्रेट के बाहर कांग्रेस ने मोदी जवाब दो का नारा लेकर एक दिवसीय धरना प्रदर्शन का आयोजन किया गया। इसी कड़ी में जालौर जिला कांग्रेस कमेटी की ओर से कलेक्ट्रेट के बाहर जिला अध्यक्ष समरजीत सिंह, पूर्व विधायक रामलाल मेघवाल सहित कांग्रेस के पदाधिकारियों द्वारा एक दिवसीय धरना प्रदर्शन का आयोजन किया गया। धरना स्थल पर वक्ताओं ने नोटबंदी को लेकर भाजपा और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा। कहा कि नोटबंदी में काले धन की वापसी के वादे खोखले साबित हुए हैं। जिलाध्यक्ष समरजीत सिंह ने तंज कसते हुए कहा कि काला धन तो कहीं से नहीं आया, पर घरेलू खर्चे में से बचत कर रखे महिलाओं के रुपए जरूर बाहर आ गए। वहीं कलेक्ट्रेट के सामने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ जमकर नारे लगाते हुए मोदी का पुतला भी फूका गया। इस दौरान प्रदेश महासचिव कांग्रेसी व्यापार प्रकोष्ठ से रमेश पुरोहित तवाव, उम सिंह चंद्राई, सवाराम पटेल, जगदीश चौधरी, नगर परिषद प्रतिपक्ष नेता मिश्री मल गहलोत, पूर्व नगर परिषद अध्यक्ष इंदु परिहर, पार्षद शोभा सुंदेशा, पार्षद जुबैदा बानो, लाल सिंह धानपुर, योगेंद्र सिंह कुंपावत, लक्ष्मण सांखला, विनय व्यास, पुखराज माली, नाजिम भाई हप्सी, सोहन सिंह देवड़ा और जवाना राम परिहार सहित काफी संख्या में कांग्रेसी मौजूद थे। जालौर से JAGRUK TV की रिपोर्ट।